दोस्तो मेरा नाम है भारत और आप देख रहे हैं आपका अपना Only4U चैनल तो दोस्तो आज की ये वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब का बटन दबा दीजे साथी साथ बैल का आइकन भी दब को बहुत ही हद तक बढ़ा देगा इस आधार कार्ड को PVC आधार कार्ड कहते हैं और आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप इसे कैसे online order कर सकते हैं और अपने पास मंगवा सकते हैं साथी साथ ये जो है इस चीज़ को आप mobile की आधार कार्ड application से भी कर स कर सकते हैं यहां पर यह चीज़ आप अपने registered mobile नंबर और या फिर अगर आपका mobile नंबर आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो भी आप इसे order कर पाएंगे तो सबसे पहले जानते हैं कि इस आधार कार्ड के कौन से ऐसे features हैं जो कि इसको खास बनाते हैं तो यहां पर सबसे प wallet में साथि-साथ इसकी जो है security उतनी जादा नहीं है जितनी की नए आधार PVC कार्ड की तो यहां पर इसकी size में आप देखेंगे तो किसी के पास में छोटी size का है किसी के पास में ये size का आधार कार्ड है तो यहां पर कोई भी universal size नहीं थी कोई universal pattern नहीं था इस आधार का साथ इसकी security जो है वो थोड़ी सी कम थी नए वाले card की comparison में तो अब देखते हैं नए वाले card को नए वाला card आप देख सकते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि इस card की जो size है वो आपके driving license या फिर आप कह सकते हैं ATM card की size का होगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उपर की तरफ में secure QR code होगा जिससे कि easily इसकी verification की जा सकेगी यहाँ पर hologram बना होगा साथी साथ में यहाँ पर एक pattern use की गई होगी जो कि इसकी security को enhance करेगा और यहाँ पर नीचे देख सकते हैं ghost image and micro test भी text भी इसमें होगा ठीक है तो यह जो security card है mainly इसकी size और security को लेकर यह update आया है और आप इसे easily अपने wallet में रख पाएंगे ठीक है तो चलिए देखते हैं कि आप आपको इसे कैसे download करना है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको इसकी official site पर जाना है यहाँ पर जाने के बाद में आपको माय आधार पर जाने के बाद यहाँ पर जाना है आपको करना है order आधार PVC card दोस्तो PVC का full form ऐसे होता है polyvinyl chloride यह एक अलगी तरह का plastic है जिसका use normally ID card बनाने के लिए होता है अब यहाँ पर यह link खुलने के बाद में आपको आधार card number यहाँ पर enter करना है उसके बाद में security code enter करना है और यहाँ पर अगर आपका mobile number register है तो simply आपको click कर देना है send OTP पर और अगर नहीं register है तो आप इस check box पर click कर दें और उसके बाद में आप कर दीजे enter T OTP और उसके बाद में आप पर OTP आजाएगा तो मेरा number register है तो मैं simply click करता हूँ send OTP पर इसके बाद आप यहाँ पर अपना OTP enter करें तो यह मैं OTP enter कर देता हूँ और terms and condition पर tick कर दें and submit कर दें तो यहाँ पर आप जो है अपने details को verify कर सकते हैं और उसके बाद में आपको क्या करना है simply make payment पर click करना है यहाँ पर 50 रुपए आपको pay करने होंगे और speed post के द्वारा जो है यह आपके घर में आ जाएंगे यह card payment करने के लिए आप card में credit card, debit card, net banking या फिर UPI का use कर सकते हैं payment करने के बाद में यह details आपके पास आ जाएंगे जिसके help से आप अपने आधार card को trust कर पाएंगे कि वो कितने दिनों में आपके पास आएगा तो यहाँ पर trust करने के लिए आपको माय आधार पे जाना है check आधार PVC card status पे click कर देना है इसके बाद में आपको SRN, आधार number और capture verification डालने के बाद में check status पे click करना होगा तो आप इस आधार card को जरूर से order कर ले क्योंकि थोड़े दिनों के बाद में old आधार card हो सकता है ना चले तो इसे जल से जल order कर दीजे और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो चैनल को subscribe कर दीजे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में share करे ताकि उन्हें भी यह चीज पता चल सके और अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक भी दबा दे मैं इसी तरह से नए वीडियो लाता रहूँगा थैंक्स वर वाचिंग गाईज बाई बाई